नमस्ते, प्रणाम। मैं meenaxi jain स्वागत करती हूँ आपका चैनल meenaxi jain पर। ये वीडियो identify the picture और इमेज का पार्ट टू है, यानी चित्र या तस्वीर पहचाने पार्ट टू। इससे पहले identify the picture का पार्ट वन चैनल पर अपलोडेड है। उसमें मैंने by mistake political party Biju Janata Dal के फाउंडर नवीन पटनायक ने बताकर बीजू पटनायक बता दिया था। तो प्लीज़ करेक्शन कर पढ़ें कि 26 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में बीजू जनता दल की स्थापना नवीन पटनायक ने की थी। और अब टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन, यह स्मारक किस शहर में है? In which city is this monument located? और ऑप्शंस है A Mumbai, B Kolkata, C Jaipur, D Delhi. तो इस मॉन्यूमेंट स्मारक का नाम है हवा महल, जो भारत के राज्य राजस्थान की राजधानी जयपुर में सन 1799 में महाराज सवाई प्रताप सिंह ने बनवाया था। महाराज सवाई प्रताप सिंह सवाई जय सिंह के पोते हैं, सवाई जय सिंह या जय सिंह द्वितीय, जिन्होंने 1727 में जयपुर शहर को बसाया था। तो राइट आंसर यहाँ पर option C Jaipur. Hawa Mahal, the palace of winds और द पैलेस ऑफ ब्रीज में 953, नौ सौ तिरपन झरोखे यानी छोटी-छोटी जालीदार खिड़कियां हैं, नौ सौ तिरपन झरोखा। हवा महल की खिड़कियों की संख्या एक बार kbc रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में जो NTC nearest to correct question पूछा जाता है उसमें भी पूछा गया था, जिसका आंसर न्यूमेरिकल रहता है। पूछा गया था कि हवा महल में कितनी खिड़कियां हैं। अगर आप nearest to correct question topic पर भी वीडियो चाहते हैं तो कमेंट में लिखना, मैं उस टॉपिक पर भी वीडियो बना दूंगी। हवा महल के वास्तुकार आर्किटेक्ट का नाम है लालचंद उस्ताद। और जयपुर शहर जो सवाई जय सिंह या जय सिंह द्वितीय ने बसाया था 1727 में, इसके चीफ आर्किटेक्ट या प्रमुख वास्तुकार थे विद्याधर भट्टाचार्य, या कभी-कभी विद्याधर चक्रवर्ती भी लिखा मिल सकता है। इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन मुझे खुद को kbc में भी पूछा गया था जो 25 लाख का था, और क्वेश्चन था किस शहर की रूपरेखा की योजना बनाने का श्रेय शिल्प शास्त्र में निपुण विद्याधर भट्टाचार्य नामक एक बंगाली विद्वान को दिया जाता है। The credit for drawing up the plan of which city is given to a Bengali scholar named Vidyadhar Bhattacharya who was proficient in Shilpashastra. और ऑप्शन दिए थे ये चार, A Agartala, B Jaipur, C Cuttack, D Ranchi.
तो जयपुर शहर की रूपरेखा की योजना बनाने का श्रेय विद्याधर भट्टाचार्य या विद्याधर चक्रवर्ती को जाता है। और मुझे ये लगता है कि जब भी कोई टॉपिक पढ़े तो डिटेल में पढ़े, उससे चीज़ें लिंक हो जाती हैं और याददाश्त भी बढ़ती हैं। और अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये किस देश का राष्ट्रध्वज है? Which country's national flag is this? और ऑप्शंस हैं ए चीन, बी श्रीलंका, सी भूटान, डी जापान। तो ये सफ़ेद बैकग्राउंड पर एक लाल गोले वाला राष्ट्रध्वज जापान देश का है। तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी जापान। जापान के इस national flag का ऑफिशियल नाम है निसोकी, यानी द सनराइज फ्लैग, सूर्योदय ध्वज। और जापान के इस राष्ट्रध्वज को हिनोमारू नाम से भी जाना जाता है। हिनोमारू यानी the circle of the sun, सूर्य का चक्र या गोला। व्हाइट बैनर पर लाल गोले वाला ध्वज जापान का है। वहीं व्हाइट बैनर की जगह अगर ग्रीन बैनर पर लाल गोले वाला ध्वज हो तो वो राष्ट्रध्वज बांग्लादेश का है, जिसे लाल हरा द रेड एंड ग्रीन नाम से भी जाना जाता है। मैं आपको भारत के आसपास के कुछ एक देशों के राष्ट्रध्वज बता देती हूँ। तो ये मैप पर यहाँ पर पाकिस्तान है और ये पाकिस्तान का national flag या राष्ट्रीय ध्वज है, जो वाइट और डार्क ग्रीन कलर से बना है। और डार्क ग्रीन फील्ड पर एक सफ़ेद रंग का चांद और सितारा भी बना हुआ। और ये अफगानिस्तान है यहाँ पर मैप में, और ये अफगानिस्तान का national flag राष्ट्रीय ध्वज है, जिसमें तीन रंगों की वर्टिकल स्ट्रिप्स है, काला, लाल, हरा, ब्लैक, रेड एंड ग्रीन। और बीच में सफ़ेद रंग में अफगानिस्तान का नेशनल emblem है। अफगानिस्तान का emblem या प्रतीक चिन्ह ओरिजिनली इस तरह का दिखाई देता है, जिसमें बीचों बीच मस्जिद की छवि है और मस्जिद के आसपास ये गेहूं की बालियों की माला सी बनी हुई है। और ये यहाँ मैप पर चीन देश है, जिसका राष्ट्रीय ध्वज ये है, five star red flag. Red colour के बैनर पर गोल्डन कलर का एक बड़ा सितारा और उसके साथ गोलाई में चार छोटे स्टार। और यहाँ पर ये नेपाल देश है, जिसका राष्ट्रीय ध्वज national flag ये है, जो विश्व का एकमात्र ऐसा देश है जिसका राष्ट्रीय ध्वज चौकोर या आयताकार नहीं है, जिसमें दो लाल रंग के ट्रायंगल और किनारे नीले रंग के बने हुए हैं। और ऊपर वाले ट्रायंगल में अर्धचांद और नीचे वाले त्रिकोण में सूर्य अंकित है। और अब यहाँ पर भूटान स्थित है और ये भूटान का राष्ट्रीय ध्वज national flag है, जो तिरछा दो भागों में विभाजित किया हुआ है। ऊपर वाला त्रिकोणीय पार्ट येलो और दूसरा आधा पार्ट ऑरेंज कलर में है, जिस पर सफेद ड्रैगन का चित्र अंकित है, जो चार गहने ज्वेल्स होल्ड किए हुए हैं। और यहाँ से आगे यहाँ पर बांग्लादेश, जिसका फ्लैग मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, ये वाला। और यहाँ पर म्यांमार देश है मैप में, जिसका national flag राष्ट्रीय ध्वज ये है, जिसमें तीन हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप है, येलो, ग्रीन एंड रेड, पीला, हरा और लाल। और सेंटर में एक बड़ा स्टार है व्हाइट कलर का। और भारत के ये दक्षिणी छोर की तरफ जो श्रीलंका है, उसका national flag या राष्ट्र ध्वज ये है, जो येलो या गोल्डन कलर के बॉर्डर द्वारा दो पैनल में बटा है। लेफ्ट पैनल में दो वर्टिकल बैंड है, ग्रीन एंड ऑरेंज, और राइट पैनल जो मरून कलर का है, जिस पर बीच में गोल्डन कलर की तलवार पकड़े शेर का चित्रण है और चारों कोनों में गोल्डन कलर के ही एक एक पीपल की पत्ती का चित्र अंकित है। और ये यहाँ हिंद महासागर में मालदीव देश है और मालदीव का राष्ट्रध्वज national flag ये है। रेड फील्ड पर सेंटर में ग्रीन रेक्टेंगल, जिस पर अर्धचंद्र अंकित है और जो वर्टिकल है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, ये लोगो किस भारतीय कंपनी का है? The logo belongs to which Indian company? Option है A Coal India Limited, B GAIL India Limited, C SAIL, D Power Grid. तो ये लोगो सरकार द्वारा महारत्न दर्जा प्राप्त कंपनी कोल इंडिया लिमिटेड का है। तो राइट आंसर यहाँ पर option A Coal India Limited, जिसे शॉर्ट में CIL भी कहा जाता है। CIL यानी कोल इंडिया लिमिटेड। भारत में अभी जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ फरवरी 2020 तक 10 कंपनियों को महारत्न का दर्जा प्राप्त है, जिसमें से कोल इंडिया लिमिटेड या CIL का लोगो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ और बाकी के 9 महारत्न कंपनियों के लोगो भी आपको मैं बता देती हूँ। तो सबसे पहले भेल BHEL, जिसका full form Bharat heavy electricals limited, और भेल कंपनी का लोगो ये है। ध्यान ये रखिएगा, मैं जो भी लोगो आपको बता रही हूँ उसमें जो नाम लिखा रहता है कंपनी का, वो पिक्चर दिखाने के समय हटा दिया जाता है। Next BPCL, Bharat petroleum corporation limited, और BPCL का लोगो ये है।
और इसके बाद गेल या गेल इंडिया लिमिटेड और गेल का लोगो ये है। Next HPCL Hindustan Petroleum Corporation Limited और एचपीसीएल का लोगो ये है। Next IOCL Indian Oil Corporation Limited और हिंदी में भारतीय तेल निगम और आईओसीएल का लोगो ये है। नेक्स्ट एनटीपीसी लिमिटेड जिसका full form National Thermal Power Corporation Limited, राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम लिमिटेड। और एनटीपीसी लिमिटेड का लोगो ये है, एकदम सिंपल, एनटीपीसी ही लिखा है दोनों लैंग्वेज में। नेक्स्ट ओएनजीसी यानी Oil and Natural Gas Corporation Limited, Hindi में तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम लिमिटेड। और ओएनजीसी का लोगो ये है। नेक्स्ट पावर ग्रिड या Power Grid Corporation of India Limited और ये है पावर ग्रिड कंपनी का logo. Next SAIL, full form Steel Authority of India Limited और हिंदी में भारतीय इस्पात प्राधिकरण और ये सेल का लोगो है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस भारतीय शतरंज खिलाड़ी को पहचानिए। Identify this Indian chess player. और ऑप्शंस हैं A Dronavalli Harika, B Tania Sachdev, C Koneru Humpy, D Mary Ann Gomes. तो ये भारत की महिला शतरंज खिलाड़ी कोनेरू हम्पी की तस्वीर है, जो 2019 में वर्ल्ड रैपिड शतरंज चैंपियनशिप जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी कोनेरू हम्पी। ये बाकी के ऑप्शंस में भी सभी महिला शतरंज खिलाड़ी हैं, इनकी भी मैं तस्वीर दिखा देती हूँ। ये है द्रोणावल्ली हरिका और ये है तानिया सचदेवा और ये है मेरी एन गोम्स। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, तस्वीर में दिखाया गया स्मारक किस मुगल शासक द्वारा बनवाया गया है? The monument shown in the picture was built by which Mughal ruler? और ऑप्शंस हैं A Akbar, B Shahjahan, C Jahangir, D Aurangzeb. और ये तस्वीर में बुलंद दरवाजा है जो फतेहपुर सीकरी में स्थित है, जिसे डोर ऑफ विक्ट्री यानी जीत का दरवाजा भी जाना जाता है, क्योंकि बुलंद दरवाजा तीसरे मुगल शासक अकबर ने 1602 में गुजरात पर विजय प्राप्त करने की स्मृति में बनवाया था। तो यहाँ पर right answer option A Akbar.
चौपन मीटर की हाइट के साथ बुलंद दरवाज़ा विश्व का सबसे ऊंचा प्रवेश द्वार है। Highest gateway in the world with 54 metre height. Video अगर ध्यान से देखा है तो वीडियो में दी जानकारी के आधार पर पूछे गए इन दोनों प्रश्नों के उत्तर कमेंट में दें। वीडियो यूजफुल लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ही कीमती है। और जाते जाते कमेंट के माध्यम से अपना फीडबैक दे दें। वीडियो को अपने सोशल ग्रुप्स में शेयर अवश्य करें। क्या पता जाने अनजाने किसी की मदद हो जाए। इसी तरह की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें। फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।